Salman Khan के पिता को धमकी देकर फरार हुई महिलाबुर्काधारी महिला ने दी धमकी, एक आरोपी को पुलिस ने किया अरेस्ट। बॉलीवुड एक्टर सलमान खान हमेशा चर्चा में बने रहते। बीते कुछ महीनों पहले सलमान खान के घर सुबह सुबह फायरिंग हुई थी। कथित तौर पर इस फायरिंग की जिम्मेदारी लॉरेंस बिश्नोई गैंग के सदस्य ने ली थी। जैसे ही मामला सामने आया तो पुलिस की एक्शन में आ गई और मामले की तेजी से जांच शुरू की गई। पुलिस ने इस केस को बेहद गंभीरता से लिया है और मामले में कई आरोपियों को अरेस्ट किया गया। अभी ये मामला शांत भी नहीं हुआ था कि अब सलमान खान के पिता को धमकी मिली। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। दरअसल इस वक्त खबर आई है कि अभिनेता सलमान खान के पिता को एक बुर्काधारी महिला ने धमकी दी है। सूत्रों के मुताबिक सलीम खान सुबह गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर मॉर्निंग वॉक कर रहे थे, तभी एक स्कूटी पर दो लोग आए और बुर्खे में आई महिला बोली कि लॉरेंस बिश्नोई को भेजूं क्या? जैसे ही पुलिस को मामले की जानकारी मिली तो उन्होंने अज्ञात महिला के खिलाफ केस दर्ज कर लिया। मिली जानकारी की माने तो कहा जा रहा है कि जब सलीम खान सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए मिली जानकारी की माने तो कहा जा रहा है कि जब सलीम खान सुबह मॉर्निंग वॉक के लिए बैंड स्टैंड एरिया में थे तो उस वक्त उन्हें ये धमकी दी गई। इस मामले में पुलिस ने एक आरोपी को अरेस्ट किया है, लेकिन अभी भी आरोपी बुर्काधारी महिला फरार है और बांद्रा पुलिस की दो टीमें महिला की तलाश कर रही है। देखने वाली बात यह होगी कि इस आरोपी महिला को पकड़ने के लिए पुलिस कितना वक्त लेती है। गौरतलब है कि अप्रैल के महीने में जब सलमान खान के घर पर फायरिंग हुई थी तब भी मामला बड़ा नाजुक था। हालांकि सलमान खान की सिक्योरिटी बढ़ाने के साथ-साथ बेहद सतर्कता के साथ इस केस पर काम किया। हालांकि पुलिस अभी भी इस मामले की जांच में जुटी है, क्योंकि पुलिस को इस केस में और जानकारी चाहिए। ऐसे में सलीम खान को इस तरह की धमकी मिलने से उनके चाहने वाले चिंता में आ गए। इतना ही नहीं बल्कि सलमान खान के घर पर हुई फायरिंग का मामला अभी भी चर्चा में है, क्योंकि इस केस में जुड़े एक आरोपी ने हाल ही में आरोप लगाते हुए कहा है कि उसकी टूटी उंगली के इलाज के लिए डॉक्टर ने पैसे मांगे।